नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 21 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि पंचमी है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो चित्रा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात्रि रहेगा। योग शुभ है, रात्रि दस बज के बीस मिनट तक आगे शुक्ल योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, तो उसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। करण बव है दोपहर एक बज के सोलह मिनट तक, आगे बालव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बजे का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के अट्ठावन मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच है, इसे टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य, लंबी यात्रा नहीं करनी चाहिए। इस समय सिर्फ भगवती का स्मरण करें, यानी दुर्गा नाम स्मरण करें, तो राहु काल आपके लिए योग कारक हो जाएगा। यानी जन्म पत्रिका में अगर राहु का दोष है तो वो भी ठीक हो जाएगा। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के तीन मिनट से दोपहर बारह बज के पचपन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है दोपहर बारह बज के पचपन मिनट, दोपहर एक बज के सैंतालीस मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के इकतीस मिनट और चार बज के तेईस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, यात्रा अनिवार्य है, तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए और दर्पण में अपना मुख देखकर पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने इष्ट या भगवान श्री राम को अपने हृदय में स्थित मानते हुए उनसे प्रार्थना करें और इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत अच्छी रहेगी, मंगलमय रहेगी, दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट से सुबह दस बज के बावन मिनट, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से शाम छह बज के पचास मिनट। दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है। अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें, इन समय का ध्यान रखते हुए करें, सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, शाम पांच बज के तीस मिनट तक, फिर आगे चंद्रमा तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले किसी विवाद से बाहर आते हुए दिखेंगे आज। वहीं वृष राशि वाले ध्यान रखें कि आपकी ओवर स्मार्टनेस कहीं आपको भारी ना पड़ जाए। वहीं मिथुन राशि वाले घर की समस्याओं से पाएंगे निजात और कर्क राशि वाले किसी पर बहुत ज्यादा विश्वास करने से बचें आज। और सिंह राशि वाले धन द्वारा किसी अपने की सहायता करेंगे आज। वहीं कन्या राशि वाले अपने एफर्ट से, जबरदस्त एफर्ट से जीवन में आगे बढ़ते हुए दिखेंगे। तुला राशि वाले किसी बड़े नुकसान से बच निकलेंगे और वृश्चिक राशि वाले सोच समझकर आज कोई निवेश करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। वहीं धनु राशि वालों की नौकरी की तलाश हो सकती है आज जाके पूरी। और मकर राशि वाले भाग्य द्वारा पाएंगे जीवन में आगे बढ़ने के अवसर।
कुंभ राशि वाले अपने स्वास्थ्य लाभ करते हुए नजर आएंगे, छोटी मोटी कोई समस्या थी वो दूर होगी। और मीन राशि वाले ध्यान रखें कि ज्यादा आमोद प्रमोद आपको बीमार ना कर दे आज। दर्शकों, एक कहावत है कि जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। जो आपका ध्येय है वो आपको हर समय हर जगह नजर आने लगता है। यहाँ तक कि आपने अनुभव किया होगा कि कोई खास कार के कोई खास मॉडल पे अगर आपने विचार किया या चर्चा की है तो पूरे दिन वो कार आपको ज्यादा से ज्यादा नजर आएगी। इस संबंध में शास्त्र में एक बहुत ही सुंदर श्लोक आता है जो इस प्रकार है कि जगल्लुब्धा धनमयम कामुका कामिनियम नारायणमयम धीरा पश्यन्ति ज्ञान चक्षु से। इसका अर्थ यह है कि धन ही जिसका ध्येय है वो जगत भर को एक धन संग्रह के साधन के रूप में देखता है, उसे धन के सिवा कोई दूसरी दृष्टि होती ही नहीं है। ऐसे ही कामी पुरुष जगत को स्त्री प्राप्ति के साधन के रूप में देखता है। वहीं धीर पुरुष यानी कि एक साधक ईश्वर प्राप्ति को जीवन का ध्येय बनाता है, इसलिए वो ज्ञान चक्षु से समस्त जगत को नारायण का स्वरूप में देखता है। इस अवस्था को तुलसी बाबा ने मानस में लिखा है कि सिया राम मय सब जग जानी, करहूं प्रणाम जोरि जुग पानी। तो मूल बात यह है और इस ज्ञान चर्चा का सार यह है कि अपनी दृष्टि को शुद्ध कीजिए, साफ कीजिए, अपने ध्येय को उच्चतम अवस्था पर लेकर जाइए, क्योंकि ध्येय आपका उच्चतम होगा तो वैसी आपकी पूरी जीवनचर्या हो जाएगी और वैसे ही आपकी स्थिति और परिस्थिति हो जाएगी। तो दर्शकों, आप करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और आप सफलता और अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए अपने जीवन में सफलता की ओर दृढ़ता से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सभी किसी वृद्ध जरूरतमंद महिला के भोजन वस्त्र का प्रबंध कर दीजिए और साथ ही अंधे बच्चों के आश्रम में या स्कूल में मिठाई बंटवा दीजिए। इसके साथ ही आज के दिन किए हुए गणपति शतनाम के 27 पार्ट आपको आने वाले वर्ष की दिशा और दशा को सकारात्मक रूप से बदल देंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। ऐसे दर्शकों, ग्रह पीड़ा से आप बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हो या वास्तु दोष है या फिर पितृदोष देव दोष ने विकराल रूप धारण कर रखा है और आप चारों तरफ से फंसकर अपने आप को एकदम असहाय मान चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में फिर शरण लीजिए आप शरणागत वत्सल करुणा निधान परमात्मा श्री राम की। और प्रातः एक आदत बना लीजिए कि भय प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशल्या हितकारी, इस स्तुति की 11 आप नित्य एक सुनने की या करने की एक आवृत्ति बना लें, यानी रोजाना या तो आप खुद पाठ करेंगे या सुनेंगे। और शाम के वक्त श्री रामचंद्र कृपालु भजमन हरण भवे दारुणम, इस स्तुति की 11 बार आपको या तो पाठ करना या सुनना है। ये तो हो गया आपके सुबह शाम का नियम। इसके अतिरिक्त एक बहुत ही विशिष्ट साधना आप आज के दिन से शुरू कीजिए। इसके लिए आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश जी और श्री सीताराम जी का पंचोपचार से पूजन कीजिए। फिर भगवान सीताराम जी को अपनी समस्या आर्त भाव से सुनाकर पूरे भावपूर्ण होकर उनकी शरण प्राप्ति का संकल्प लेकर 5 माला नित्य इस विशिष्ट मंत्र की जाप करना शुरू कर दीजिए।
दर्शकों, 121 दिन आपको लगातार करना है, तब इसका पूरा प्रभाव आएगा और आप करेंगे तो आप खुद आश्चर्यचकित हो जाएंगे क्या इसका प्रभाव होता है। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है, ओम राम भद्र महेश्वास रघुवीर नृपोत्तम भो दशाशांतकास्माकम रक्ष देहि श्रियम चते। मंत्र फिर से समझिए, ओम राम भद्र महेश्वास रघुवीर नृपोत्तम भो दशाशांतकास्माकम रक्ष देहि श्रियम चते। इसी प्रकार से जिन लोगों को आर्थिक संकट बहुत ही विशेष भारी है, कर्ज विकराल रूप ले चुका है और चूकने का कोई मार्ग नहीं दिख रहा है, तो वो एक विशिष्ट प्रयोग आज के दिन से शुरू करें 11 दिन के लिए। इसके लिए आपको करना यह है कि माता लक्ष्मी का एक चित्र अपने मंदिर में लाल वस्त्र पर स्थापित करें। उनके सामने एक चांदी का सिक्का, 11 पीली कौड़ी, 11 गोमती चक्र, ये दोनों चीजें अखंडित हो यानी टूटी फूटी ना हो, एक काली हल्दी, ये चीजें रख दें और गणेश पूजन करके माता लक्ष्मी का पूजन करें और पंचोपचार से इनका पूजन करने के बाद अपनी समस्या भगवती को कहें और 5 माला का जाप इस अति विशिष्ट मंत्र का 11 दिन तक करें। अंतिम दिन यानी 11वें दिन ये जो सारी सामग्री आपने सामने रखी थी इसे लाल कपड़े में लपेटकर अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। फिर जो चमत्कार होगा तो आप स्वयं अपनी आर्थिक प्रगति स्थिति देखकर आश्चर्यचकित रह जाएंगे। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है, ओम श्रीम श्रिये नमः मह्यम श्रियम देहि देहि दापे दापे स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं, ओम श्रीम श्रिये नमः मह्यम श्रियम देहि देहि दापे दापे स्वाहा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी समस्याओं से आपको बाहर ला रहे हैं और मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक अपर्णा जी की। 15 जनवरी 1987 का इनका जन्म है, आठ बज के छह मिनट शाम बाद का। सीकर, अब्रॉड चांसेस हैं या नहीं है कुंडली में और कब हैं, यानी विदेश के कब हैं चांसेस और हैं या नहीं है। देखिए अपर्णा जी, आपकी सिंह लग्न की पत्रिका है, कर्क राशि है, 12वें भाव की प्रबलता चंद्र के स्वराशि में वहां उपस्थित होने से है और लग्नेश सूर्य और आयेश यानी आय भाव का स्वामी बुध सीधी दृष्टि से 12वें भाव यानी विदेश संबंधित भाव पर देख रहे हैं, तो आपका विदेश जाना और वहां काम करना निश्चित है। तो ये तो हो गया आपके पहले प्रश्न का उत्तर कि आप जाएंगी या नहीं जाएंगी, तो निश्चित रूप से जाएंगी। इसके लिए सही योग आपका मार्च सन 2024 से मार्च सन 2025 के बीच है। आप सूर्य और मंगल के साथ साथ गुना जाप अवश्य करवा लीजिए ताकि आपके भाग्य में और ये जो आपका लक्ष्य है इसकी प्राप्ति में कोई अवरोध, कोई अड़चन ना आए। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक दिवाकर जी की। 10 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी का इनका जन्म है, दोपहर 1 बजे का, पाली में। प्रश्न है, प्रमोशन कब होगा?
दिवाकर जी, आपकी कर्क लग्न और वृष राशि की जन्म पत्रिका है। लग्नेश, भाग्येश और कर्म अधिपति आपके आय भाव में बैठे हैं, बहुत बड़ा राजयोग है। अभी आपके योग कारक महादशा है, हालाँकि अंतरदशा अभी अनुकूल नहीं है, इसलिए प्रमोशन में आपके अभी विलंब हमको दिख रहा है। आपका मन मुताबिक जो प्रमोशन है वो मार्च सन 2025 के बाद ही होगा। आप राहु और शनि की शांति अवश्य करवा लें, या आपकी जन्म पत्रिका में बंधन योग का निर्माण भी कर रहे हैं और आपके रोग कारक भी, यानी कभी ना कभी आपको रोग भी दे देंगे। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएँगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही निवेदन कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक करें, क्योंकि प्रकृति ही भगवती है। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरिकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि 1 से लेकर 9 मूलांक तक की जो रीडिंग होती है उसमें हम बहुत कुछ गाइडेंस लेते हैं कि आज के दिन अगर किसी प्रकार का कोई हर्डल है, कोई परेशानी है, तो बड़े ही आसानी से इजी रेमेडीज के साथ हम आज के दिन को जो है बेहतरीन ढंग से जी सकें। और अगर आपको नहीं पता कि कौन सी होगी आपकी रीडिंग, कौन सा है आपका मूलांक, तो आपको उदाहरण देके बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो 1 और 7 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 8। 8 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 21 अगस्त 2023 और आज की तारीख को अगर हम जोड़ते हैं 21 यानी 21 को, तो आता है नंबर 3। नंबर 3 यानी कि आज की तारीख का मूलांक, जिसके स्वामी हैं गुरु। और आप तो जानते हैं कि प्लैनेट गुरु बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं, जो कहीं ना कहीं हमारी सामाजिक यानी सोशल, हमारी लाइफ, यहाँ तक कि हमारी एजुकेशन, हमारे करियर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और कहीं ना कहीं हमारी ज़िंदगी को एक राइट पाथ दिखाने के लिए भी प्लैनेट गुरु का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो आइए अब हम बात करते हैं गुरु की कि कहीं ना कहीं जो हमारे, अ, गुरुओं का जो एक रेलिम है, जिसे हम कहते हैं लोक, जहां पर सदगुरु लोक, वहां पर बहुत सारे ऐसे एसेंडेड मास्टर्स हैं जो कि कहीं ना कहीं समय समय पर लोगों को गाइड करते रहते हैं। आप इसको जान पाएं इसके विषय में या नहीं जान पाएं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कभी-कभी हमने देखा है कि कुछ जातकों के पूर्व जन्म के जो गुरु होते हैं वो उन्हें गाइड कर रहे होते हैं उनके किसी ऐसे समय में। यहाँ तक कि हर वो ऐसे दिव्य आत्माएं जो धरती पर आई, जिन्होंने जन्म लिया और बहुत अच्छे कार्य करके और अपने आप को परमात्मा को प्राप्त करने के लिए उस मार्ग पर चल के वो इतनी उच्च कोटि को प्राप्त हुए कि मृत्यु के बाद भी वो उस लोक में कहीं ना कहीं हम सभी की सहायता करते हैं। आपने देखा होगा कई बार ऐसा हुआ है, अरे जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, अचानक से ऐसी कोई चीज हुई लेकिन व्यक्ति की जान बच गई। तो कहीं ना कहीं उस समय पर ऐसे ही कोई गुरु, ऐसी ही कोई दिव्य शक्तियां होती हैं जो कि व्यक्ति की सुरक्षा करती हैं। आपको पता हो चाहे ना पता हो। तो आपको क्या करना है कि हर गुरुवार, देखिए ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये आपके प्लैनेट गुरु को भी पावरफुल करेगा। साथ ही साथ यदि आपको नहीं मालूम है कि आपके गुरु कौन है, तो कहीं ना कहीं अगर एसेंडेड मास्टर हैं, सूक्ष्म लोक में भी हैं, तो भी वो आपकी सहायता करेंगे। तो आपको क्या करना है कि हर गुरुवार के दिन आपको केले के पेड़ की पूजा करनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि नारायण प्रभु जो हैं वो भी उससे प्रसन्न होते हैं। तो आप जब भी उनका स्मरण करेंगे तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए आप केले के पेड़ का पूजन करेंगे, आप उन्हें हल्दी जरूर चढ़ाएंगे और साथ ही साथ आप नारायण प्रभु से भी प्रार्थना करेंगे और जिनको आप नहीं जानते, आपके सूक्ष्म लोक के जो गुरु हैं उनसे भी आप प्रार्थना करेंगे अपने मार्गदर्शन के लिए। मैंने कई बार देखा है कि बहुत सारी साधनाओं में, बहुत सारी चीजों में लोग गुरु को तलाशते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है तो ये प्रयोग करके देखें और इस प्रयोग के लिए एक आपको छोटा सा संकल्प लेना होगा कि मैं ये 21 गुरुवार करूंगी या 11 गुरुवार मुझे करना ही करना है। आप इस प्रकार से जब करेंगे तो देखिए किस प्रकार आपकी लाइफ में परिवर्तन आने शुरू हो जाएंगे। तो आइए दोस्तों, बिना देर के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा क्या गाइड कर रहे हैं आज 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमको कहा जा रहा है द ड्रीम का कार्ड है, लकी रंग जो है वो आपका है आसमानी और लकी जो अंक है वो है नंबर छह। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपका जो भी आपका ड्रीम जॉब है या आपकी आप जिसे पसंद करते हैं, कहीं ना कहीं उस ओर आज आपकी बढ़ोतरी होने वाली है। आपको आपकी ड्रीम जॉब मिल सकती है या जो चीज आप पाना चाहते थे, कोई गिफ्ट ऐसा पाना चाहते थे, कोई भी खुशखबरी ऐसी जिसको कहीं ना कहीं आप सोचते थे कि काश मुझे ये चीज मिले, तो आज ऐसा हो सकता है, ऐसा बहुत अच्छा अवसर आपको प्राप्त हो सकता है जब वो सारी चीजें आपको आज प्राप्त हो सकती हैं। काफी अच्छे चांसेस हैं। कुल मिला के ये कहा जा रहा है कि साथ ही साथ आपको अपना जो लक्ष्य है उसको भी साधना है, कहीं ना कहीं अपने लक्ष्य से आपको भटकना नहीं है, अपने फोकस को आपको स्ट्रांग रखना है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, कंडीशनिंग का कार्ड है, आपका जो लकी रंग है वो है मिल्की वाइट यानी कि सफेद चमकदार रंग, और आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर आठ। आपको कहा जा रहा है कि आपके अंदर बहुत अच्छा टैलेंट है लेकिन आप उसका सदुपयोग नहीं कर पा रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके टैलेंट का सही उपयोग नहीं हो रहा, जिसकी वजह से आप थोड़ा फ्रस्ट्रेशन महसूस कर सकते हैं, क्योंकि आपके आसपास का जो वातावरण है, आपके आसपास के जो लोग हैं वो एक्चुअली में आपको समझ नहीं पा रहे हैं कि आपके भीतर क्या टैलेंट है, और उस वजह से आप भी अपने आप को बहुत ही ज्यादा डीमोरलाइज कर रहे हैं। तो आज आपको क्या कहा जा रहा है कि किसी भी प्रकार की कंडीशनिंग में आपको नहीं रहना है। और सबसे पहले तो ये मानसिक जो साइकोलॉजिकल कंडीशनिंग है ना, कि मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर सकती, मेरे को ये प्रॉब्लम्स हैं, वो प्रॉब्लम है, लोग कहते हैं कि मैं वो फलाना कहते हैं कि I am not capable of enough. तो आपको क्या करना है कि आज अपने आप को हर उस प्रकार की नेगेटिव एनर्जी से अपने आप को मुक्त करना है, अपने इनर सेल्फ को, अपने टैलेंट को पहचानना है और उस ओर कार्य करना है। जब तक आप अपने टैलेंट को नहीं पहचानेंगे कोई और उस चीज की रिस्पेक्ट नहीं कर सकता। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 21 अगस्त 2023 के लिए आज की तारीख का जो जोड़ है वो भी है नंबर तीन और मूलांक तीन की हम बात कर रहे हैं। हमें कहा जा रहा है थंडर बोल्ट। आपका जो लकी रंग है वो है ऑरेंज और आपका जो लकी अंक है वो है नंबर तीन। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आकस्मिक रूप से कोई ऐसा घटनाक्रम आपके साथ घटित हो सकता है जो कि आपकी बहुत सारी चीजों को चेंज कर देगा। हो सकता है आपने कहीं बाहर जाने की प्लानिंग की और सडनली आपका जो ट्रिप है वो कैंसिल हो जाए। बट आपको क्या कहा जा रहा है कि जो भी कुछ आज आपके साथ होगा, अचानक से घटित होगा, उसके पीछे एक बहुत पॉजिटिव उसकी उसका कारण होगा, क्योंकि आपके गुरु आपके साथ हैं, गुरु एनर्जी आपके साथ हैं, जो आपको बिल्कुल भी गलत रास्ते पे नहीं जाने देंगे। अगर आप जाने अनजाने किसी गलत मार्ग पे जा भी रहे होंगे तो वो आपको किसी ना किसी बहाने से रोक लेंगे। विश्वास करें, आज अपने गुरु की आराधना करें, उनको धन्यवाद दें, और अगर कोई काम बिगड़ भी रहा होगा तो उसके लिए भी कोई ना कोई अच्छा ही कारण होगा, ये मान के चलें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है फ्लावरिंग का कार्ड है, लकी रंग जो है वो आपका है आसमानी और लकी अंक जो है वो है आपका नंबर चार। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज्यादा हड़बड़ी करने की जरूरत नहीं है, चीजें अपने आप घटित हो रही हैं, आपके फेवर में घटित हो रही हैं। आज एक गुड न्यूज आपको मिल सकती है। विशेष तौर पर अगर मैं बात करती हूं तो भावनात्मक रूप से, यानी कि आपके रिलेशनशिप आज स्ट्रांग हो सकते हैं और साथ ही साथ आपके फाइनेंसेस में भी जो है सुधार आएगा। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, सौरों का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर नौ, लकी रंग है आपका ग्रे कलर। आपको कहा जा रहा है आज कोई दुख का समाचार आपको मिल सकता है, आप दुखी हो सकते हैं भीतर से। आज आप बहुत ज्यादा हृदय से जो है आज आप आहत महसूस करने वाले हैं। कुल मिला के आज के दिन आपको जितना ज्यादा हो सके इमोशनल बैलेंस रखना जरूरी है। कहीं ना कहीं इस बात पर यकीन करें कि जो हो रहा है उसमें भी कुछ ना कुछ आपके लिए अच्छा ही छुपा होगा, क्योंकि कहते हैं कि उसकी मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता है। तो कहीं ना कहीं आज आपको उस चीज को एक्सेप्ट करना होगा। आज का जो दिन है वो है एक्सेप्टेंस का। किसी भी प्रकार से ओवर रिएक्शन नहीं देना है आपको, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमको कहा जा रहा है कंपैरिजन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर पांच, लकी जो रंग है वो है ब्राउन कलर। आपको कहा जा रहा है कि बहुत ज्यादा आपको किसी के साथ भी अपना कंपैरिजन नहीं करना है। कोई भी व्यक्ति आपसे अगर आगे बढ़ रहा है तो उसको देखकर आपको जेलेसी नहीं करनी है, ये नहीं सोचना है वो ये कर रहा है मैं क्या कर रहा हूं या क्या कर रही हूं। बिल्कुल भी कंपैरिजन आपको नहीं करना है, बल्कि आपको अप्रिशिएट करना है। इस बात का यकीन मानिए कि ब्रह्मांड का नियम है कि आप जो भी ब्रह्मांड में देते हैं वही आपको कई गुना लौट के मिलता है। अगर आप लोगों के साथ कंपैरिजन करेंगे, अगर आपको जेलेसी करेंगे तो कहीं ना कहीं वो आपके लिए भी ठीक नहीं है। तो आपको क्या करना है, आज का दिन एक्सेप्टेंस का है। आज आप चीजों को एक्सेप्ट करें और उस अनुसार आप आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है पॉसिबिलिटीज का कार्ड है, आपका जो लकी रंग है वो है केसरिया रंग और आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर दो। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको काफी सारी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं आगे बढ़ने की। आज के दिन आपको उन अपॉर्चुनिटीज, अपॉर्चुनिटीज को जरूर ग्रैब करना चाहिए। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि अगर आपको आज कोई विशेष निर्णय लेना है खास तौर पर तो उसमें जल्दबाजी ना करें, बहुत सोच समझकर हर एस्पेक्ट को देखकर, जैसे सिक्के के दो पहलू होते हैं तो उसी प्रकार से किसी भी परिस्थिति के सभी पहलुओं को देखकर ही आप कोई निर्णय लें। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 21 अगस्त 2023 के लिए।
और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है फ्रेंडलीनेस का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर दो, लकी रंग है आपका रेनबो कलर। आपको कहा जा रहा है कि आज मित्रों से आपको लाभ हो सकता है, मित्र आज आपके जीवन में मिल सकते हैं, आपको पुराने मित्र मिल सकते हैं, यहाँ तक कि आप अगर आपके कलीग्स जो कहीं ना कहीं आपका भला चाहते हैं, मित्रवत अगर आपके साथ व्यवहार करते हैं तो वो आज आपको फुल सपोर्ट करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आप भी लोगों के साथ मित्रवत व्यवहार करें, प्रेम करुणा का भाव अपने अंदर रखें और लोगों की सहायता आज आपको करनी है आगे बढ़कर। किसी भी प्रकार से अपने आप को लोगों की हेल्प करने से रोके नहीं, चाहे आपका पास्ट एक्सपीरियंस अच्छा ना रहा हो, क्योंकि कहीं ना कहीं जो आप कर रहे हैं वो मैटर कर रहा है, आपके कर्म आपके साथ एड ऑन हो रहे हैं, ना कि दूसरों के। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं इस 21 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमको कहा जा रहा है अबंडेंस का कार्ड है। आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा है। लकी जो रंग है वो है आपका पिंक कलर और आपका जो लकी नंबर है वो है आपका नंबर चार। और आपको कहा जा रहा है आज का दिन बहुत अच्छा है, हर प्रकार से आपको आज सेटिस्फेक्शन महसूस होगा। आज कहीं ना कहीं धन लाभ हो सकता है, धन लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी नौकरी पेशा हैं, आपके कार्य की सराहना हो सकती है। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आज का दिन आपको बेटरमेंट की तरफ लेके जा रहा है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।